उन नोजवानों के बारे में इस रागनी में लिखा है कवी ने कि जिन नोजवानों ने ना तो अपने बारे में सोचा ना ही अपने परिवार के बारे में सोचा ना ही अपने गाओं के बारे में सोचा सोचा तो सिर्फ अपने भारत माता के बारे में सोचा उन नोजवानों का एक ही रादा था एक ही मकसद था कि आजादी की कभी शाम नहीं होने देंगे और सहीदों की खुरबानी बदनाम नहीं होने देंगे अरे जब तक बच्ची है एक भी बूंद गरम लहू की हमारे सीने में जब तक भारतमा की आचल को नीलाम नहीं होने देगे जो देस पेमर मिट गे वो देस दिवाने थे जंदा लहराया था असली मर्दाने थे जो देस पेमर मिट गे वो देस दिवाने थे जो देस पेमर मिट गे वो देस दिवाने थे जंदा लहराया था जंदा लहराया था असली मर्दाने थे जंदा लहराया था असली मर्दाने थे जंदा लहराया था असली मर्दाने थे जो वतनिके रक्षक असली जो वतनिके रक्षक असली सीने पे खा गए बोली था एक लब का नारा था एक लब का नारा था यही एक थी बोली जा एक लब का नारा था यही एक थी बोली नागर में पड़के सोए जंकल में ठी गाने थे जंका लहराया था असली मरगाने थे जंका लहराया था असली मरगाने थे प्रवाद खड़े करो जो सचा हिंदुस्तानी है जो अपनी भारत माता से प्यार करता है बिलकुल सिदे पूरा कुछ लोगों ने हाथ खड़े किये कुछ लोगों ने नहीं किये अरे जिस देश में आप रहते हो उस देश के लिए हाथ खड़े ने कर सकते तो और क्या करोगे सच्चे हिंदुस्तानी आठा उठा उठाइए विलकुल सिदे हाथ और अगर कोई पाकिस्तानी वैठाए तो उससे हाथ खड़े करने के लिए नहीं कहूंगी उठाने हाथ और कहना है क्या दिल दिया है जान भी देखे ए वतन तेरे लिए तिल दिया है जान भी देखे ए वतन तेरे लिए वहरी करम हम ना करेंगे ए वतन तेरे लिए डिल दिया है जान भी देखे ए वतन तेरे लिए वहरी करम हम ना करेंगे ए विए तिल दिया है जान भी देखे इन से जिएफ, भाफ में ने भुखुनी रे। इस जिए भाफ, भाफ, नो,, भाफ, नो, भाफ, नो, भाफ, नो, जोस्टक्त को घुखे से तकित्न है, में लोगने ने। आप सभी ने देखा होगा जब पुल्वोमा के अंदर हमारे चवाली सेनिक अपनी सहदत दे कर गए तो उनके पार्थिक सरीर जब उनके घहर पे पोचे तो आपने नियूस पे देखा होगा बड़े बड़े नेता बड़े बड़े मंत्री इनके परवक्ता बैठकर बासन दे रहे थे कि क्या हुआ नोजवान मर गया अरे सेना में बरती नोजवान मरने के लिए होता है किसी ने कहा कि क्या हुआ नोजवान मर गया हमारी सरकार ने पांच लाग रुपे दिये एक नोजवान की गिमत दूसरे परवक्ता ने कहा कि अगर तुम्हारी सरकार ने पांच दिये हैं तो हमारी सरकार ने आठ लाग दिये हैं तीसरा बोला अगर तुम्हारी सरकार ने पाँच और आठ दिये है तो हमारी सरकार ने दस लाख दिये है मैं आप सभी से पूछना चाहूंगी और सच्चा दिल से हाथ हिला कर बताना कि क्या हमारे देश के एक नोजवान की कीमत पाँच या आठ या दस लाख रुपए है नहीं है जवाब दिया उनको और कहा कि अरे नोजवानों की कीमत लगाने वालो तुमने दस दस लाख दिये है सेनिक की विदवाओ को दस लाख रुपे दे कर ये समझ दें कि जैसे एक उरत का पती वापस कर दिया हो एक माँ का बेटा वापस कर दिया हो कि तुमने दस दस लाख दिये है सेनिक की विद्वाओं को और मानों की मत लोटा दी है फिर पर सूता माओं को तो लो मैं भी इस लाख देती हूँ अरे तुम किसमत के हटो को और हिम्मत है तो मंत्री बेजो लड़ने अपने बेटो को जब खुद का बेटा सीमा पे जाके यहाँ सीने पे गोली खाएगा न और जब देश के लिए सहादा देगा जब पता चलेगा कि एक बेटे का दर्द क्या होता है एक बेटे की खीमत क्या होती किस तरह से कहा कि जो आुरत जिनों ने अपनी मां का सिंदूर खोया हो जिस बहन के लिए कलाई बाँ, राखी बाँने के लिए कोई कलाई ना बची हो जिस माँ बाप का बुढ़ापे का साहरा न बचा हो और जिस माँ बच्चों की सर पे से बाप का साया उठ गया हो उनी का दर्द तो उनी को पता है कि एक पिता का दर्द क्या होता है, एक भाई का दर्द क्या होता है जब इतनी बात एक थोजी की माँ ने सुनी ते एक मा ने अपना धरत बया किया और कहा कि सुक भर पूर गया मांग का सिंदूर गया नन्हे नों निहालों की लंगोटिया चली गई सुक भरपूर गया मांग का सिंदूर गया नंधेनों निहालों की लंगोटिया चली गई बाप की दवाई गई भाई की पढ़ाई गई चोटी चोटी बेटियों की चोटिया चली गई अरे ऐसा विस फोट हुआ पुलवामा के अंदर इस जिस्म का पता ही नहीं खकिये बोटिया चली गई अरे नोचुवाणों की कीमत लगाने वालो आप के लिए तो एक आदमी मरा है सहाब लेकिन मेरे घर की तस ब रोटिया चली गई मेरे घर की तस ब रोटिया चली गई जो गित्वा हुई थी नारी क्या दिल पेसद में गुजिने इसी आजादी के कारण जन कितने कुण बे उजडे इसी आजादी के कारण जन कितने कुण बे उजडे दिहस के कुरवानी सचे परवाने थे जंदा महराया था असरी नरगाने थे वो भगत बोसी उधम सिंग् भारत मा के हीरा आजादी इला के छोड़ी ना उन जैसा कोई वीरा अस दिल में सपना था अंगरे जबनाने थे जन का लहराया था असरी मरगाने थे जन का लहराया था असरी मरगाने थे यह भारत देश वो महन देश है जहां पे आप सिभाई चारा बना रहता है जहां पे साकाहारी खाना है जहां पे ये खादी की वर्ती है लेकिन आज के समय में कुछ परश्टाचारी नेता देश को खराब करने का काम करते हैं इसलिए कहां कि कैसा ये देश है धरती सुने हरी अंबर नीला हर्मों सब्दन नीला ऐसा देश है मेरा आज भारत मा रोती है कुछ देश में ब्रश्टाचारी ये अपना पेट बढ़ाते कह देविंदर परचारी पातो ताज करगी जो दी तो पुराने थे जंदा नहराया था असली मरदाने थे जो देश पमर मिट गे वो देश दिमाने थे जंदा नहराया था असली मरदाने थे दो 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 ये असली मरदाने थे जो दो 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 पमर मिट थे